हेलो दोस्तों, नमस्कार। SMKC चैनल में मैं आप सभी लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। सो दोस्तों, इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आज के दिन का पहला वीडियो आप लोगों ने जरूर देखा होगा, उसका लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रहा हूँ, जरूर आप चाहो तो उसको कवर कर सकते हो। फर्स्ट टाइम विजिट किया चैनल को सब्सक्राइब कर लेना and free stock market classes को भी फॉलो कर सकते हो, लिंक ऊपर आई बटन पे या नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। सो चलिए दोस्तों, फिलहाल इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सो दोस्तों, अभी हम लोग आ चुके हैं हमारे नॉर्मल स्क्रीन के ऊपर एंड यहाँ पे अगर हम लोग बात करें आज के दिन ही ड्यूरिंग द मार्केट भी आप लोगों ने देख लिया होगा कि रेलवे स्टॉक्स में एंड कुछ खास रेलवे स्टॉक्स में हम लोग को अच्छी खासी तेज़ी भी देखने को मिली है। सो दोस्तों, खबर ही कुछ ऐसी है, आप सभी लोगों को पता है, यहाँ पे मोनेटाइजेशन का हम लोग को प्लान भी देखने को मिला था। सरकार ने यहाँ पे बताया था कि कितना बड़ा प्लान उनका यहाँ पे वो एग्जीक्यूट करने की अभी कोशिश यहाँ पे कर रहे हैं, जिसमें अलग-अलग सेक्टर्स हम लोग को देखने को मिलने वाले हैं। एंड बात करें फिलहाल दोस्तों, यहाँ पे रेलवे से जुड़ी हुई खबर सामने आ चुकी कि रेलवे का जो असेट मोनेटाइजेशन का जो प्लान है, जो रोड ओवरऑल जो परफॉर्मेंस है, तो उसका रोड मैप क्या रहेगा, यस वो तैयार यहाँ पे हो चुका है। सो, इसी के चलते हम लोग यहाँ पे कह सकते हैं कि आज के दिन हम लोग को कुछ रेलवे स्टॉक्स में बहुत अच्छी खासी तेज़ी भी देखने को यहाँ पे मिली है। हालांकि मैं आप लोगों को यहाँ पे बताना चाहूँगा कुछ चीज़ें रेलवे से जुड़ी हुई, जैसे कि जो गुड्स के जो शेड्स रहते हैं, यस गुड्स के जो शेड्स रहते हैं वो भी हम लोग को क्या होते हुए देखने को मिलने वाले हैं, मोनेटाइज होते हुए देखने को यहाँ पे मिलने वाले हैं। सो, कितने गुड्स के शेड्स मोनेटाइज होंगे? सो, दोस्तों 265, यस 265 गुड्स के जो शेड्स हैं वो भी यहाँ पे मोनेटाइजेशन के अगर हम लोग बात करें उसमें ये भी यहाँ पे कवर होने वाले हैं। उसी के साथ साथ अगर हम लोग यहाँ पे बात करें, ये जो रेलवे स्टेशंस भी है, यस उनके भी हम लोग को यहाँ पे मोनेटाइजेशन यहाँ पे देखने को यहाँ पे मिलने वाला है। एंड इसके लिए किसका इस्तेमाल यहाँ पे होने वाला है, किसके जरिए ये होने वाला है, IRSDC। किसके जरिए, IRSDC, इसके जरिए हम लोग को ये रेलवे का जो स्टेशंस की जो मोनेटाइजेशन की हम लोग बात करें वो इसके थ्रू यहाँ पे फिलहाल तो यहाँ पे होने वाले हैं। एंड उसमें भी कितने स्टेशंस कवर है दोस्तों, तो लगभग 400 स्टेशंस। यहाँ पे हम लोग थियरी ज़्यादा मैं बता रहा हूँ क्योंकि अगर आर्टिकल पढ़ूंगा तो लगभग 1-2 घंटा भी लग जाएगा। सो कुल मिला के 400 रेलवे स्टेशन मोनेटाइजेशन के लिए यहाँ पे सारी चीज़ें सामने यहाँ पे आ चुकी है। उसी के साथ साथ दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा 90, यस 90, मैं एक बार लिख लेता हूँ यहाँ पे, how much, 90, 90 passenger train की अगर हम लोग बात करें दोस्तों तो वो भी मोनेटाइजेशन के लिए यहाँ पे तैयार हो चुके हैं। उसी के साथ साथ 1400 किलोमीटर रेलवे ट्रैक भी, मतलब उसका भी ट्रैक का भी हम लोग को मोनेटाइजेशन होते हुए देखने को यहाँ पे मिलने वाला है। सो ओवरऑल अगर हम लोग बात करें, बहुत ही मेगा प्रोजेक्ट हम लोग को ये सारी मोनेटाइजेशन का देखने को यहाँ पे मिल रहा है। एंड जो हम लोगों ने यहाँ पे देख लिया है IRSDC के जरिए ये सारी चीज़ें होने वाली है। सो ये IRSDC किसका जॉइंट वेंचर है, IRCON का एंड आर एल डी ए का जॉइंट वेंचर है। एंड इसीलिए अगर आज के दिन आप लोगों ने देखा होगा तो यहाँ पे रेलवे स्टॉक्स में हम लोग को अच्छी खासी तेज़ी देखने को यहाँ पे मिल चुकी है। सो एक बहुत ही बड़ा, मतलब लगभग कितने करोड़ का है, डेढ़ लाख करोड़ का इतना बड़ा हम लोग को ये मेगा MONETIZATION, असेट MONETIZATION का ये प्रोग्राम यहाँ पे देखने को मिल रहा है। टोटल अगर देखा गया तो ये छः लाख करोड़ से भी ज़्यादा का है, राइट, जिसमें से रेलवे की अगर हम लोग बात करें इतना ज़बरदस्त योगदान रेलवे को ही यहाँ पे दिया जा चुका है। एंड इसीलिए IRCON इंटरनेशनल आज के दिन आप देख सकते हो कितना भागा है, साढ़े सात परसेंट भागते हुए देखने को यहाँ पे मिल चुका है। मैंने हाल ही में वीडियो भी बनाया था, पचास रुपये के शेयर्स अगर आपको किसी को खरीदना है तो उसमें तो IRCON इंटरनेशनल ये आपकी सबसे पहली चॉइस वहाँ पे होनी चाहिए, क्योंकि ये कंपनी कोई चालीस पचास के यहाँ पे आप लोगों को नहीं मिलती, क्योंकि ये स्टॉक में अगर हम लोग देखें तो पहले स्प्लिट देखने को मिला, देन बोनस देखने को मिला। अगर ये चीज़ें नहीं होती तो डेफिनेटली ये स्टॉक हमें 400-500 के रेंज में देखने को भी मिल सकता था। सो इसलिए IRCON इंटरनेशनल हम लोग कह सकते हैं कि ये कॉर्पोरेट इवेंट, कॉर्पोरेट एक्शन के तहत हम लोग को ये सस्ते दाम पे देखने को मिल रहा है, तो उसका फायदा अगर आप चाहो तो उठा सकते हैं, सब्जेक्ट टू द कंडीशन कि आपको लंबा होल्ड करना आना चाहिए। सो IRCON इंटरनेशनल को इसका गजब का फायदा यहाँ पे मिलेगा, जो कि आप आज के दिन भी यहाँ पे देख सकते हैं। न्यूज़ के बाद हमें यहाँ पे तेज़ी भी देखने को यहाँ पे मिली है। देन अगर हम लोग ड-, मतलब IRCON को डायरेक्ट फायदा मिलेगा, उसके बाद और किसको डायरेक्ट फायदा मिलेगा, तो दोस्तों यहाँ पे जो सेकंड कंपनी उसके ऊपर पहले आ जाते हैं हम लोग IRCTC। यस, IRCTC को भी इसका डायरेक्ट फायदा यहाँ पे मिलेगा, इसीलिए IRCTC में भी हम लोग को बहुत ही अच्छी खासी तेज़ी देखने को यहाँ पे मिली है। सो देखा जाए तो हर एक रेलवे स्टॉक इससे प्रभावित यहाँ पे होगा, पॉजिटिवली, डायरेक्टली हो या फिर इनडायरेक्टली हो। सो ज़रूर इन सारे रेलवे स्टॉक्स को आप लोग ज़रूर अपने रडार के ऊपर यहाँ पे रख सकते हो। सो IRCON इंटरनेशनल, IRCTC, देन उसके बाद जैसे मैंने आप लोगों को बताया RAILTEL भी, इसको भी आप लोग चाहो तो यहाँ पे फोकस में यहाँ पे रख सकते हो। डायरेक्टली बात करूँ तो IRCON एंड IRCTC, उसके बाद इनडायरेक्टली आप चाहो तो RAILTEL के ऊपर भी आप लोग यहाँ पे फोकस रख सकते हैं। रेलवे स्टेशन से रिलेटेड यहाँ पे बातें हो चुकी है, तो इसका भी जिक्र हम लोगों को देखने को करते हुए यहाँ पे मिल रहा है। देन RVNL के ऊपर भी आप लोग चाहो तो फोकस रख सकते हैं। आप देख सकते हो कि आज के दिन इनमें हम लोग को ज़्यादा कोई तेज़ी देखने को यहाँ पे नहीं मिली है, बट डेफिनेटली यहाँ पे ये जो रेलवे का असेट MONETIZATION है इसमें भी हम लोग ज़रूर कह सकते हैं ये रेलवे से जुड़े हुए जितने भी कंपनीज है इसको भी डायरेक्टली ना इनडायरेक्टली फ़ायदा होगा ही होगा। सो RVNL भी आप लोग चाहो तो यहाँ पे रडार के ऊपर ज़रूर यहाँ पे सेट करके रख सकते हो। एंड देन IRFC जो रेलवे को ही फाइनेंस प्रोवाइड करने वाली तेईस रुपये का स्टॉक है, तो उसको भी आप लोग यहाँ पे रडार के ऊपर रख सकते हो। जो भी रेलवे से जुड़े हुए स्टॉक्स है उनमें हम लोग को एक अच्छी खासी यहाँ पे फ्यूचर में भी तेज़ी देखने को यहाँ पे मिल सकती है। हाँ, पर इतना मैं क्लियर करना चाहूँगा कि आज की जो न्यूज़ है वो IRCTC को डायरेक्ट फ़ायदा देगी एंड उससे भी ज़्यादा अगर किसी को फ़ायदा देगी तो वो IRCON इंटरनेशनल, जो कि मेरे बोलने से तो कुछ नहीं होगा, खुद बाजार ने ही यहाँ पे दिखा दिया साढ़े सात परसेंट की तेज़ी दिखाकर। सो दोस्तों मैं इतना अगेन कहना चाहूँगा, अगर कोई चाहे तो IRCON इंटरनेशनल के साथ जा सकता है। यहाँ पे डेफिनेटली बहुत ही कमाल का ये स्टॉक है। आप चाहो तो बाकी सारे के पाँचों के पाँचों रेलवे के स्टॉक बहुत ही कमाल के, बट अगेन वही चीज़ कि पेशेंस वहाँ पे आप लोगों के पास होना चाहिए।
अगर पेशेंस नहीं तो डेफिनेटली इन स्टॉक्स में आप लोग ज़्यादा लंबा होल्ड नहीं कर सकते, क्योंकि कंपैरेटिवली ये थोड़े से स्लो चलते हुए देखने को मिलेंगे, क्योंकि रेलवेज सरकार के अंडर आती है, आप सब लोगों को यहाँ पे पता है। सो IRCON इंटरनेशनल भी आप लोग देख सकते हो, यहाँ पे मैक्सिमम चार्ट पैटर्न भी अगर मैं ओपन कर लेता हूँ, अभी तक एक ही दायरे में चल रहा है। अभी भी यहाँ पे हम लोग कह सकते हैं बीच में जो स्पाइक आया था इसमें भी बहुत सारे ड्रामे हो चुके थे कि यहाँ पे स्प्लिट देंगे पहले बोला था, बाद में उन्होंने कैंसिल किया, बाद में वापस वो लेकर आ गए कुछ समय के बाद। तो ये बहुत सारी चीज़ें यहाँ पे हो चुकी है। सो ओवरऑल ये कंपनी कमाल की है, आप ज़रूर चाहो तो इसके ऊपर विचार यहाँ पे कर सकते हो। इन पाँच में से अगर किसी एक को खरीदना है, बहुत सारे लोग ये भी पूछते हैं कि बेस्ट RAILWAY STOCK कौन सा है, तो अनडाउटेडली अनडिस्प्यूटेबल एक ही RAILWAY STOCK है जो कि सबसे बेस्ट जो मुझे लगता है वो है IRCTC। मोनोपोली है, इसीलिए हम लोग इस चीज़ों को यहाँ पे बोल सकते हैं। बाकी देखा गया चार तो वो भी कमाल की है, बट IRCTC का एडवांटेज एक नेक्स्ट लेवल का ही एडवांटेज है, हम लोग ऐसा भी यहाँ पे बोल सकते हैं। डेफरी कंपनी भी है, प्लस इनका बिजनेस में भी आप देख सकते हैं टिकटिंग का भी है, कैटरिंग का भी है, टूरिज्म का भी है। सो सारे बिजनेस भी इसमें हम लोग को इन्वॉल्व होते हुए देखने को यहाँ पे मिल जाते हैं। सो दोस्तों ये कमाल की खबर अभी हम लोग को यहाँ पे देखने को मिल चुकी है। एंड इतना भी कहना चाहूँगा, ये तो रेलवे के असेट MONETIZATION से रिलेटेड न्यूज़ यहाँ पे सामने आते हुए देखने को मिल रही है। अभी बाकी के भी असेट MONETIZATION के जो प्लान रहेंगे वो भी अभी हम लोग को यहाँ पे स्टेप बाय स्टेप यहाँ पे शायद से कल देखने को मिल सकते हैं, परसों देखने को मिल सकते हैं। सरकार की ओर से इसका भी हम लोग को रोड मैप अलग-अलग यहाँ पे सेक्टर का तैयार होते हुए देखने को भी यहाँ पे मिल सकता है। तो अलग-अलग सेक्टर के ऊपर भी आप लोगों की अभी निगाहें यहाँ पे रहनी चाहिए। सो आई होप आशा करता हूँ दोस्तों आप लोगों को ये रेलवे का जो असेट MONETIZATION का ये जो प्लान था वो आप लोगों को यहाँ पे शॉर्ट में समझा, समझ में आया होगा, क्योंकि जैसे मैंने कहा कि आर्टिकल अगर मैं पढ़ूँगा तो बहुत वास्ट है, वो बहुत ही ज़्यादा है। सिर्फ इतना ही याद रख लेना कि यहाँ पे इसमें रेलवे स्टेशन भी इन्वॉल्व है, राइट। उसी के साथ साथ नब्बे गाड़ियाँ भी हैं, राइट। फोर्टीन हंड्रेड किलोमीटर्स का भी रेलवे का जो पाथ है वो भी इसमें इन्वॉल्व है। सो ओवरऑल पूरा रेलवे का ही बिजनेस हम लोगों को इसमें यहाँ पे कैप्चर करते हुए देखने को यहाँ पे मिल चुका है। सो बेसिकली हर किसी कंपनी को वैसे भी यहाँ पे फ़ायदा होना ही होना है। सो, थोड़ा सा टफ टॉपिक था, बट आशा करता हूँ आप लोगों को पसंद आया होगा। तो ज़रूर आप चाहो तो इस वीडियो को लाइक एंड शेयर कर सकते हो। So that's it, thank you very much दोस्तों, we will be meeting our next video. तब तक के लिए बाय बाय।